आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। सरकार ने कहा है, चालू खरीफ विपणन मौसम में धान की खेती करने वाले अड़तालीस लाख छियानवे हजार किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य की खरीद से फायदा पहुंचा है। इसके लिए अठहत्तर हजार चार सौ तैंतीस करोड़ रुपए का भुगतान किया गया है। कृषि मंत्रालय ने बताया है कि मध्य प्रदेश सहित पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, उत्तराखंड, तमिलनाडु, चंडीगढ़, जम्मू और कश्मीर, केरल, गुजरात, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, महाराष्ट्र और बिहार से 415 लाख टन धान की खरीदी की गई है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि देश में बाघों और शेरों की संख्या बढ़ने के बाद अब तेंदुओं की संख्या में भी वृद्धि हुई है। एक ट्वीट में उन्होंने वन्यजीव संरक्षण के लिए काम कर रहे लोगों को इसके लिए बधाई दी है। श्री मोदी ने कहा है कि हमें इन प्रयासों को जारी रखना होगा और जीव जंतुओं के लिए सुरक्षित आवास सुनिश्चित करने होंगे। पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कल भारत में तेंदुओं की स्थिति के बारे में वर्ष 2018 की रिपोर्ट जारी की थी। उन्होंने बताया था कि देश में तेंदुओं की संख्या में 2014 के मुकाबले 60 प्रतिशत से अधिक की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। वहीं मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा 3421 तेंदुए पाए गए हैं। राज्य मंत्रिमंडल की आज भोपाल में हुई बैठक में पेट्रोल और डीजल पर लगने वाले उपकर पर उपकर सेस को समाप्त करने का निर्णय लिया गया है। इससे पेट्रोल और डीजल के दामों में कमी आएगी। सरकार ने मिलावट करने वालों के खिलाफ और कड़े कदम उठाने का भी फैसला लिया है। इसी तरह प्रस्तावित धर्म स्वातंत्र्य विधेयक पर अब 26 दिसंबर को होने वाली मंत्रिमंडल की बैठक में चर्चा की जाएगी। प्रदेश में कोविड 19 से स्वस्थ हुए लोगों की संख्या कोविड पॉजिटिव मरीजों की संख्या से अधिक है और उपचाराधीन कोविड मामलों में भी कमी आई है। राज्य में अब तक कुल दो लाख सत्रह हजार से अधिक मरीज संक्रमण से मुक्त हो चुके हैं। स्वास्थ्य विभाग के बुलेटिन के अनुसार कल कोविड के एक हजार दो सौ नब्बे मरीज स्वस्थ हुए हैं। प्रदेश में कल छब्बीस हजार चार सौ इक्यावन परीक्षण किए गए, जिसमें एक हजार पैंतीस नए कोविड पॉजिटिव मामले सामने आए थे। अधिकतम कोविड पॉजिटिव मामले तीन सौ छियासी इंदौर में, दो सौ उन्नीस भोपाल और छत्तीस जबलपुर में हैं। प्रदेश में कल कोविड से नौ मरीजों की मृत्यु हुई है। इस तरह राज्य में कोविड से मरने वालों की कुल संख्या तीन हजार चार सौ नब्बे हो गई है। उधर होशंगाबाद जिले में कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए जिला स्वास्थ्य विभाग ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने माइक्रो प्लान तैयार किया है। आज जिला प्रशिक्षण केंद्र में ट्रेनर ऑफ ट्रेनिंग यानी टीओटी को प्रशिक्षण दिया जा रहा है। प्रशिक्षण के बाद प्रशिक्षित टीओटी अगले तीन दिनों में ब्लॉक स्तर पर प्रशिक्षण देंगे। जिले में 26 सरकारी और 175 निजी संस्थानों के सात हजार आठ सौ उनतालीस डॉक्टर, नर्स और पैरामेडिकल स्टाफ को वैक्सीन लगाई जानी है।
कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मोतीलाल वोरा का अंतिम संस्कार अब से कुछ देर बाद छत्तीसगढ़ के दुर्ग में राजकीय सम्मान के साथ किया जाएगा। श्री वोरा का तिरानवे वर्ष की आयु में कल नईदिल्ली के एक निजी अस्पताल में निधन हो गया था। मोतीलाल वोरा को मध्यप्रदेश विधानसभा के लिए छह बार चुना गया और वे दो बार राज्य के मुख्यमंत्री भी रहे। वे उत्तर प्रदेश के राज्यपाल और केंद्र सरकार में स्वास्थ्य तथा नागरिक उड्डयन मंत्री भी रहे थे। आज राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में भी स्वर्गीय वोरा को श्रद्धांजलि दी गई और राज्य सरकार ने उनके निधन पर तीन दिन का राजकीय शोक भी घोषित किया है। और अब इस बुलेटिन के कुछ समाचार संक्षेप में। सागर गढ़ाकोटा जबलपुर मार्ग पर बनारस से इंदौर जा रही एक सवारी बस सड़क पर खड़े एक ट्रॉले से टकरा गई है। इस भीषण सड़क दुर्घटना में तीन लोगों की मौत हुई है, जबकि बाईस सवारियाँ घायल बताई गई हैं। होशंगाबाद में Madhya Pradesh urban development company limited द्वारा सीवेज परियोजना का काम तेज़ी के साथ चल रहा है। इस परियोजना की लागत एक सौ सत्तर दशमलव नौ आठ करोड़ आंकी गई है। टीकमगढ़ में राष्ट्रीय जल जीवन मिशन के तहत 117 नई जल संरचनाएँ स्थापित की जाएँगी। कल पाँच ग्राम पंचायतों में दो करोड़ नौ लाख सत्ताईस हज़ार रुपए की लागत की नल जल योजनाओं का क्षेत्रीय विधायक राकेश गिरी ने भूमि पूजन किया। और शिवपुरी ज़िले में फिट INDIA कार्यक्रम के तहत लोगों को बेहतर स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से 24 दिसंबर को साइकिल रैली निकाली जाएगी। बुलेटिन के अंत में एक अपील हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।